हलो गाईज वल्कम टो इस्टे और फीचर एजूकेशन यूट्यूब चैनल माय नेम इस अभीशिक ठाकूर और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ हिमाचल प्रादेश पबली सर्विस कमीशन के दौरा निकाली गई वेकेंसी के बारे में तो इस वीडियो को बताने वाला हूँ आपको HVPSC के द्वारा निकाली गई Deputy Superintendent of Police की वेकेंसी के बारे में तो इस वेकेंसी निकाली गई है HVPSC के द्वारा पोस्ट का नाम है Deputy Superintendent of Police Wireless जो की Class 1 गैस्टेट पोस्ट है Regular basis पे पोस्ट होगी है और इसका जो Payband रहेगा ये रहेगा 15,600 से लेके 49,100 प्लस रुपीज 5,400 ग्रेट पे होगा और ये Department of Home हिमाचल प्रादेश में आपकी Recruitment की जाएगी अब बात करते हैं इसकी Last Rate of Application क्या रहेगी तो Last Rate है इस Application Form को Online Fill करने की 15.07.2019 यानि की 15.07.2019 तक आप इस पोस्ट के लिए Online Application Form जो है Fill Up कर सकते हैं अब बात करते हैं इसकी Vacancy के बारे में तो नाम है पोस्ट का Deputy Superintendent of Police Wireless Class 1 गैस्टेट पोस्ट नंबर आफ पोस्ट है एक यू आर अन्डिजर्ड पोस्ट है यह और एक वेकेंसी है इसकी Regular Basis पे पोस्ट होगी एज के अगर बात करें तो इसके लिए Age Limit रखा गया है 21 साल से लेके 35 साल के बीच में यानि की Between 21 and 35 Years के आपकी जो एज होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए BE slash BTEC Degree in Electronics and Communication Engineering या फिर Electronics and Telecommunication Engineering या फिर Electrical and Electronics Engineering या फिर Electronics and Instrumentation Engineering इन जितनी भी ब्रांचिज मैंने बताई इन में से किसी में भी अगर आपने BE BTEC Degree किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाए कर सकते हैं Desirable Qualification में बताया गया है कि आपको Knowledge of Customs, Manners and Dialects of Himachal Pradesh and Suitability for Appointment in the Peculiar Conditions Prevailing इन प्रादेश तो यह Desirable Qualification जो है आपको बताया गया है इस पोस्ट के लिए तो यह था इस पोस्ट के लिए Essential Qualification और Age Criteria अब बात करते हैं कितनी फीस लगेगी आपको अगर आप इस पोस्ट के लिए अपलाई करना चाहते हैं तो फीस के अगर बात करें तो General Category के लिए Examination Feast होगी 400 रुपीज SC of HP, ST of HP, OBC, BPL of HP के लिए Examination Feast रहेगी 100 रुपीज और Ex-Serviceman of HP के लिए कोई भी फीस नहीं रहेगी तो यह है इसका फीस क्राइटेरिया अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम इस application form को fill up करने में आती है तो आप यह जो अपनी स्क्रीन पे नमबर दिये हुए हैं एक टोल फ्री नमबर है 1800 18800 4 इस पे call करके पता कर सकते हैं या फिर फोन नमबर है 01772629738 इन नमबर पे contact करके आप इस application form के बारे में और इस पोस्ट के बारे में पूरी जानकारी जो है वो ले सकते हैं तो यह है DSP पोस्ट जिसको आप फिलब कर सकते हैं 15 जुलाई 2019 तक सुखाई जेत हाज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया हिमाचल प्रादेश पबली सर्विस कमिशन के द्वारा निकाली यह वेकेंसी के बारे में